अनन्त और राधिका की हल्दी सर्मनी की और भी नई तस्वीरे सामने आई हैं जो हम आपको हमारे इस रिपोर्ट में दिखा रहे हैं जो यहां हल्दी पर यलो कलर के ड्रस में ट्यून करते वे अनन्त और राधिका नजर आए हैं अंबानी हाउस के बैकड्राउन के डेकोरेशन को अगर आप देख रहे होंगे बौधिस्ट यह जो स्टेचू है बौध का अनन्त राधिका के हल्दी सर्मनी में इसे भी कितनी खुबसूरती से डेकोरेट किया गया है चर्चा इसकी काफी ज्यादा ही हो रही है ठीहां आपको पताना चाहेंगे हमारे इस रिपोर्ट में अनन्त अंबानी और राधिका के हल्दी सेर्मनी के दोरान उनके इस लुग पर लोगों की निगाहें ठिकी रह गई क्योंकि जस तरह अंबानी हाउस के अंदर का नजारा देखने को मिला लोगों की आँखे वाकई में खुली की खुली रह गई होंगी क्योंकि ऐसा अनुखा नजारा अंबानी हाउस का सालों से देखने को नहीं मिला था जस तरह से प्री वेडिंग बैस शली है कहा ये भी जा रहा है कि अनंतर राधिका की शादी में इतने खर्चे हो रहे हैं जतने इससे पहले अंबानियों ने कभी नहीं किये होंगे हाला कि बेटी की शादी में भी 700-800 करूर की आसपास उन्होंने खर्च किये थे फिर रिपोर्ट्स दाबे करते हैं बताते अनामी का खन्ना इंसेंबल उन्होंने पहने राधिका ने पहने अपने हल्दी के दिन पीठी सेर्मनी के लिए उन्होंने असली पूल वाले दुपट इससे पहले अनामी का खन्ना के रिस्मे श्लोका महता भी नजर आ चुकी है और ऐसे में राधिका के असली फ्लावर वाले जोले जैसे की चूकर, नेकले, सीरिंग, हाथ, पूल, पीठी सेर्मनी के दौरान काफी सुर्चियों में आएं कारण यही था क्योंकि अंबानी पर और आंडा में रिस्मेचर के जन्ना तगर जाएं को तो आएंपियो घ Va अ क्योंकि अपकषी और यही कि नही में अपष ल स् Humanमें यही है कि उ मीप सेले हैं यहार पीगडनी आही जही है।